Welcome back friends. Friends, मैं आज लेकर आया हूँ English Grammar का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रूल। कोई भी एग्ज़ाम हो, लेकिन इस रूल को मोस्टली एग्ज़ाम में पूछा जाता है। फ्रेंड्स, लेते हैं इस रूल को और समझते हैं इसको सेंटेंस के माध्यम से। आज का इम्पोर्टेंट रूल है सो डॉट डॉट एज। इसका यूज़ मोस्टली नेगेटिव सेंस में किया जाता है। इस रूल का यूज़ डिग्री में भी किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको आज बेहतर तरीके से ज़रूर समझें ताकि आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें। First sentence, Sachin is not so intelligent as Rahul. Sachin is not so intelligent as Rahul. Sachin Rahul से ज़्यादा इंटेलिजेंट नहीं है। सो मीन्स होता है ज़्यादा या अधिक, लेकिन यहाँ पर नेगेटिव सेंस में इसका यूज़ किया जा रहा है, नेगेटिव सेंस के साथ यूज़ किया जा रहा है, इसलिए अधिक की बात हो रही है, लेकिन नहीं के सेंस में आ रहा है, तब इसका सेंस निकल रहा है अधिक नहीं है। सचिन राहुल से ज़्यादा या अधिक इंटेलिजेंट नहीं है। Sachin is not so intelligent as Rahul. It means ये दोनों सेम हैं, दोनों एक ही तरीके के इंटेलिजेंट हैं, दोनों में एक जैसी क्वालिटी है। इस तरह का यूज़ हम डिग्री में करते हैं। जो पॉजिटिव डिग्री होती है उसमें हम इसका यूज़ करते हैं, जो एक जैसे हैं, किसी में क्वालिटी ज़्यादा नहीं है, सेम टू सेम है। भले ही सेंटेंस में नेगेटिव सेंस आ रहा हो, लेकिन उसका अर्थ मीनिंग बिल्कुल बराबरी का आ रहा है, इक्वल आ रहा है। Next sentence, Kamal is not so wise as Kunal. Kamal is not so wise as Kunal. Kamal Kunal से ज़्यादा बुद्धिमान नहीं है। She is not so beautiful as her mother. She is not so beautiful as her mother. वह अपनी माँ से ज़्यादा सुंदर नहीं है। They are not so smart as Pawan. They are not so smart as Pawan. वे पवन से अधिक स्मार्ट नहीं हैं। Radha was not so tall as her father. Radha was not so tall as her father. Rahul was not so punctual as Sachin. Rahul was not so punctual as Sachin. Rahul Sachin से ज़्यादा समय का पाबंद
नहीं था।
He will not be so anger as his brother. He will not be so anger as his brother. वह अपने भाई से ज़्यादा गुस्सा नहीं करेगा। या फिर इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, वह अपने भाई से ज़्यादा गुस्सैल नहीं होगा। My brother is not so lazy as your brother. मेरा भाई तुम्हारे भाई से ज़्यादा लेजी नहीं है। इट मीन्स दोनों एक जैसे हैं। इसको समझते हैं नेक्स्ट सेंटेंस में। My brother is as lazy as your brother. मेरा भाई तुम्हारे भाई के जितना लेजी है। इट मीन्स जितना मेरा भाई लेजी है उतना तुम्हारा भाई भी। यदि आप एज डॉट डॉट एज के बारे में परफेक्टली और पूर्ण रूप से जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो और मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर करें और यदि आप चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर पुश करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए all the best, take care, bye.